Discovery classes Jaipur YouTube channel पर आप सभी मित्रों का स्वागत है। मित्रों, जो स्कूल लेक्चरर के अंतर्गत भौतिक भूगोल में एक दूसरा जो चैप्टर दे रखा है सिलेबस के में, तो वो है रॉक्स, या मैं कहूँ चट्टान। तो आज हम अध्ययन करेंगे इस वीडियो में चट्टान के संदर्भ में। तो सबसे पहले जो मित्र स्कूल लेक्चरर दे रहे हैं तो वो कॉपी पेन लेकर के बैठे और साथ साथ नोट भी करते रहे। तो सबसे पहले चट्टान, तो आज का जो टॉपिक है वो है चट्टान, आ, या मैं कहूँ रॉक्स। रॉक्स के बारे में हम अध्ययन करेंगे। मित्रों, स्थल मंडल का सबसे जो महत्वपूर्ण जो पार्ट है, या मैं कहूँ स्थल मंडल का जो सबसे महत्वपूर्ण जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है भूपर्पटी। और धरातल से लेकर के 16 किलोमीटर की, यानी लगभग 16 किलोमीटर की गहराई तक जो भूपर्पटी का पिचानवे प्रतिशत भाग पाया जाता है, वो का निर्माण किससे हुआ है? इन शैलों से उसका निर्माण हुआ है। तत्वों से यौगिकों का निर्माण होता है, यौगिक से खनिज का निर्माण होता है, और खनिजों से मिलकर के चट्टान का निर्माण होता है। किससे? तत्वों के यौगिकों से खनिज मिलते हैं और खनिजों के निर्माण से किसका निर्माण होता है? चट्टानों का निर्माण होता है। पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के तत्व पाए जाते हैं, लेकिन क्रस्ट का जो सर्वाधिक जो मात्रा में जो पार्ट है, यानी क्रस्ट पे जो क्रस्ट का जो निर्माण है, तो वो इंपॉर्टेंट यानी 110 तत्वों से मिलकर के होता है। और उन 110 तत्वों में से भी जो सबसे जो इंपॉर्टेंट तत्व हैं वो आठ प्रकार के तत्व माने जाते हैं, जिससे हमारी क्रस्ट का, या मैं कहूं कि सतह का जो निर्माण होता है। मित्रों, ये जो निर्माण होता है, एक एक को हम साथ साथ नोट कर लेते हैं। मैं आपको साथ साथ लिखवा देता हूं, आप भी साथ साथ नोट करते चलें। तो मैं यहां लिख रहा हूं कि धरातल का, या मैं कहूं स्थल मंडल का, स्थल मंडल का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट, सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भाग क्या है? तो वह है भूपर्पटी। ये भूपर्पटी सबसे महत्वपूर्ण भाग है। और मित्रों, धरातल का किसका? तो धरातल से, धरातल से लगभग लगभग 16 किलोमीटर की गहराई तक, कितने किलोमीटर? 16 किलोमीटर की गहराई तक गहराई तक का जो भाग है वो 16 किलोमीटर की गहराई तक क्रस्ट का कितने प्रतिशत? पिचानवे प्रतिशत भाग का निर्माण किससे हुआ है? तो सेलों से हुआ है। इन सेलों से, सेलों से हुआ है। अच्छा, इनका निर्माण कैसे होता है? तो मैंने बताया कि तत्वों के यौगिकों से खनिजों का निर्माण होता है। किससे? तो तत्वों के यौगिक से, तत्वों के यौगिकों से, तत्वों के यौगिकों से तो किसका निर्माण होता है? खनिजों का निर्माण होता है, खनिजों का निर्माण होता है, निर्माण होता है। और खनिजों से किसका निर्माण होता है? तो मित्रों खनिजों से, खनिजों से मिलकर क्या बनते हैं? तो खनिजों से मिलकर चट्टानों का निर्माण होता है, चट्टानों का निर्माण होता है। अच्छा, जो चट्टानों का निर्माण होता है ये काफी खनिजों के सम्मिश्रण से होता है, या मैं कहूं कि पृथ्वी पर लगभग 110 प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। कितने प्रकार के? तो पृथ्वी पर मित्रों, पृथ्वी पर तत्व कितने पाए जाते हैं? लगभग 110 प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। और इनमें से जो महत्वपूर्ण है तो वो महत्वपूर्ण पाए जाते हैं मित्रों, महत्वपूर्ण लगभग 8 प्रकार के पाए जाते हैं। और ये जो 8 प्रकार के जो तत्व पाए जाते हैं पृथ्वी पर, इनमें सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, सर्वाधिक मात्रा में अगर पूछ लिया जाए कौन सी मात्रा में, तो सर्वाधिक मात्रा में, सर्वाधिक मात्रा में, तो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है ऑक्सीजन। कौन सा? ऑक्सीजन सर्वाधिक मात्रा में, यानी क्रस्ट पर सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व ऑक्सीजन है। और मित्रों मेरे प्यारे दोस्तों, ये सैंतालीस प्रतिशत परसेंट यानी भूभाग पर पाया जाता है। यानी क्रस्ट में जो लगभग 110 प्रकार के तत्व पाए जाते हैं, उनमें से भी जो इंपॉर्टेंट है वो 8 प्रकार के तत्व हैं। और उन 8 प्रकार के तत्वों में, या मैं कहूँ क्रस्ट में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो 47% मात्रा में ऑक्सीजन पाया जाता है। इसके अलावा दूसरे नंबर पर मेरे प्यारे दोस्तों सिलिकॉन पाया जाता है। कौन सा? सिलिकॉन पाया जाता है, लगभग 28% भाग पर पाया जाता है। कितने परसेंट पे? लगभग 28% भाग पर सिलिकॉन पाया जाता है। इसके अलावा एल्यूमिनियम पाया जाता है, और एल्यूमिनियम पाया जाता है। कितने परसेंट पे? आठ परसेंट भाग पर एल्यूमिनियम पाया जाता है। और उसके बाद आयरन या मैं कहूँ लोहा पाया जाता है, लगभग पाँच परसेंट भाग पर लोहा पाया जाता है। इसके अलावा पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम ये भी मात्रा में पाए जाते हैं। कौन कौन से? तो potassium potassium, sodium sodium, magnesium magnesium, calcium calcium ये भी मात्रा में पाए जाते हैं। तो आपको याद रखना है कि पृथ्वी के क्रस्ट में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले अगर तत्व हैं तो सबसे ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन पाई जाती है सैंतालीस प्रतिशत भूभाग पर। इसके अलावा सिलिकॉन पाई जाती है अट्ठाईस परसेंट पर और एल्युमिनियम आठ परसेंट पे, आयरन पाई जाती है पाँच परसेंट पे। इसके अतिरिक्त पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम भी इस क्रस्ट में पाए जाते हैं। अगर ये तो बात कर रहे हैं मित्रों हम क्रस्ट की, लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि पृथ्वी में सर्वाधिक मात्रा में कौन से तत्व पाए जाते हैं, ये क्रस्ट की बात की जा रही है, यानी ऊपर की सतह की बात की जा रही है, सरफेस की बात की जा रही है, धरातल की बात की जा रही है। लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि संपूर्ण पृथ्वी की हम बात करें कि संपूर्ण पृथ्वी में, या यहां प्रश्न आ जाए कि पृथ्वी में, पृथ्वी में, पृथ्वी में तो सर्वाधिक मात्रा में, सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो कौन सा तत्व पाया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इसके लिए आपको लिखना है सबसे ज्यादा मात्रा में आयरन पाया जाता है, लगभग 35% भाग पर पाया जाता है। और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो पाई जाती है मेरे प्यारे दोस्तों, ये पाई जाती है लगभग 30% भाग पर। इसके अलावा सिलिकॉन, सिलिकॉन जो पाई जाती है लगभग 15% भाग पर पाई जाती है। ये आपको याद रखना है कि अगर क्रस्ट की बात की जाए कि क्रस्ट भी, क्रस्ट पर जो सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाला जो तत्व है, तो आपको याद रखना है कि ऑक्सीजन सैंतालीस परसेंट, सिलिकॉन अट्ठाईस परसेंट, एल्युमिनियम आठ परसेंट और आयरन लोहा पाँच परसेंट भाग पर पाया जाता है। लेकिन संपूर्ण पृथ्वी की बात की जाए कि पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो आयरन पाया जाता है पैंतीस परसेंट भूभाग पर और ऑक्सीजन तीस परसेंट पे, इसके अलावा सिलिकॉन पाँच प्रतिशत भूभाग पर पाया जाता है। अच्छा मित्रों, इस जो भूपर्पटी या मैं कहूं कि पृथ्वी पर लगभग 2000 प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। कितने प्रकार के? तो पृथ्वी पर लगभग 2000 प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। लेकिन उन 2000 प्रकार के खनिजों में इंपॉर्टेंट जो खनिज है, लगभग 24 प्रकार के खनिजों को महत्वपूर्ण खनिज माना जाता है, क्योंकि लगभग उन्हीं खनिजों से बाकी शेष खनिजों का निर्माण होता है। तो कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, मैं यहां लिख देता हूं कि पृथ्वी पर, किस पर? पृथ्वी पर पृथ्वी पर लगभग लगभग कितने प्रकार के? तो 2000 प्रकार के 2000 प्रकार के क्या पाए जाते हैं? तो खनिज पाए जाते हैं। लगभग 2000 प्रकार के खनिज मिलते हैं मिलते हैं। और इनमें जो महत्वपूर्ण खनिज हैं 2000, तो महत्वपूर्ण कितने हैं मित्रों? तो महत्वपूर्ण जो खनिज हैं, महत्वपूर्ण और महत्वपूर्ण जो खनिज हैं लगभग 24 प्रकार के, कितने प्रकार के? तो लगभग 24 प्रकार के खनिजों को यानी महत्वपूर्ण खनिजों की श्रेणी में रखा जाता है। और इन महत्वपूर्ण में से भी छह प्रकार के खनिज ऐसे हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें से 24 प्रकार के खनिजों से होता है और इनमें से भी अगर पूछ लिया जाए तो छह प्रकार के खनिज हैं जिनसे लगभग लगभग सभी खनिजों का निर्माण हो जाता है, जैसे फेल्सपार, क्वार्टज, अभ्रक, ओलिविन है, तो ये पायरोक्सिस, तो ये प्रकार के जो खनिज हैं ये इसमें इंपॉर्टेंट मात्रा में पाए जाते हैं। अब देखते हैं मित्रों हम कि पृथ्वी की अगर सतह की बात की जाए या पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना के बारे में हमने जो कल अध्ययन किया और इसके बारे में हम अध्ययन करते हैं चट्टानों के बारे में, तो यानी जो उत्पत्ति के आधार पर, किसके आधार पर? उत्पत्ति के आधार पर तीन प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। कितने प्रकार की? तो मेरे प्यारे दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर तीन प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। पहले आग्नेय चट्टानें, दूसरी अवसादी चट्टानें और तीसरे नंबर पर आती है कायांतरिक चट्टानें कहा जाता है। तो ये तीन प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। अब हम पढ़ेंगे उनके बारे में। एक बार इनका रिवीजन करके इसको मिटा देते हैं तो आपको याद होनी चाहिए। स्थल मंडल पर सबसे महत्वपूर्ण भाग भूपर्पटी होता है, जो धरातल के लगभग 16 किलोमीटर की गहराई तक कितने परसेंट भाग, यानी क्रस्ट का लगभग पचानवे परसेंट भाग सेलों से बना हुआ है। उनका निर्माण सेलों से या चट्टानों से हुआ है। इसके अलावा तत्वों के यौगिकों से खनिजों का निर्माण होता है। किसका? तो तत्वों के यौगिकों से खनिजों का निर्माण होता है। और मेरे प्यारे दोस्तों खनिजों से मिलकर के किनका निर्माण होता है? तो खनिजों से मिलकर के चट्टानों का निर्माण होता है। अच्छा, पृथ्वी के जो क्रस्ट में कितने प्रकार के तत्व पाए जाते हैं? लगभग 110 प्रकार के तत्व पाए जाते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट तत्व हैं वो कितने हैं? 8 प्रकार के तत्व हैं। और उनमें भी अगर पूछ लिया जाए कि पृथ्वी की, यानी पृथ्वी के धरातल पर या सतह पर या क्रस्ट पर सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाला तत्व है, तो मेरे प्यारे दोस्तों सर्वाधिक मात्रा में कौन सा? ऑक्सीजन 47% भूभाग पर है। इसके अलावा सिलिकॉन 28%, एल्यूमिनियम 8% और आयरन लगभग पाँच परसेंट, यानी पाँच पॉइंट आठ भी दिया हुआ है तो लगभग पाँच परसेंट पाया जाता है। इसके अलावा पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम भी यानी क्रस्ट में यानी तत्व पाए जाते हैं। इसके अलावा मित्रों आपको याद रखना है कि पृथ्वी में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व, तो अगर पूछ लिया जाए, वो तो क्रस्ट की बात कर रहे थे, अब हम बात कर रहे हैं पृथ्वी की, तो पृथ्वी में सर्वाधिक मात्रा में 35 परसेंट भूभाग पे आयरन पाया जाता है, ऑक्सीजन 30 परसेंट भाग पर पाया जाता है और सिलिकॉन मेरे प्यारे दोस्तों 15 प्रतिशत भाग पर पाया जाता है। पृथ्वी पर लगभग 2000 प्रकार के खनिज पाए जाते हैं और 2000 प्रकार के खनिजों में भी यानी चट्टान निर्माणकारी खनिज कितने को माना जाता है, लगभग 24 प्रकार के खनिजों को चट्टान निर्माणकारी खनिज की संज्ञा प्रदान की गई है। और 24 में अगर इंपॉर्टेंट पूछ लिया जाए तो उनमें से भी 6 को ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है, जैसे क्वार्ट्ज है, फेल्सपार है, है अब्रक है, ओलिविन है, पायरोक्सिस है, ये इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। लगभग लगभग सभी चट्टानों के निर्माण में इनका योगदान होता है, यानी कुछ परसेंटेज इनका होता है। अब हम देखते हैं कि उत्पत्ति के आधार पर चट्टानों का निर्माण। तो देखो मेरे प्यारे दोस्तों, किसके आधार पर हम बात कर रहे हैं? उत्पत्ति के आधार पर वर्गीकरण। उत, उत्पत्ति के आधार पर चट्टानों का चट्टानों का वर्गीकरण। तो किसके आधार पर? उत्पत्ति के आधार पर चट्टानों का वर्गीकरण। मेरे प्यारे दोस्तों, उत्पत्ति के आधार पर चट्टानों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो उत्पत्ति के आधार पर चट्टानों को तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। पहला जो है वो कौन सी है? तो वो आग्नेय चट्टान पाई जाती है, आग्नेय चट्टान पाई जाती है। दूसरे नंबर पर कौन सी चट्टान पाई जाती है? तो वो अवसादी चट्टान पाई जाती है, अवसादी चट्टान। और थर्ड नंबर पर कौन सी चट्टानें पाई जाती है मेरे प्यारे दोस्तों? तो वो है कायांतरिक। कौन सी? कायांतरिक चट्टानें पाई जाती है। ये तीसरे नंबर पे, ये दूसरा और ये पहला। तो हम अध्ययन करेंगे सबसे पहले किस चट्टान के बारे में? आग्नेय चट्टान के बारे में अध्ययन करेंगे। अच्छा देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, आग्नेय जो चट्टानें होती है इनका लैटिन भाषा में इसको कहा जाता है, यानी इसका निर्माण, यानी लैटिन भाषा में इसका जो निर्माण है तो इसको लैटिन भाषा में, लैटिन भाषा लैटिन भाषा में इसकी उत्पत्ति किससे हुई है? तो इग्निस से हुई है, इग्निस से हुई है। यानी लैटिन भाषा के शब्द इग्निस, लैटिन भाषा का कौन सा शब्द एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है कि लैटिन भाषा का शब्द इग्निस से किसकी उत्पत्ति हुई है? आग्नेय की उत्पत्ति हुई है। और जो आग्नेय चट्टानें पाई जाती हैं, ये आग्नेय चट्टान को प्राथमिक चट्टानें भी कहा जाता है। बाकी चट्टानों की जननी किसको कहा जाता है? आग्नेय चट्टान को कहा जाता है। पृथ्वी के आंतरिक भाग में इनका निर्माण होता है आग्नेय, यानी जो पृथ्वी के आंतरिक भाग में जो गर्म और तप्त जो मैग्मा पाया जाता है, वो मैग्मा के जब उद्गार होता है, उससे जब निर्माण होता है और उनसे कौन सी चट्टानों का निर्माण होता है, यानी वो सतह पे आती है और वो ठंडा हो जाती है और उनसे आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। मित्रों, आग्नेय जो चट्टानें होती हैं ये एक ऐसी होती है, तो इनके बारे में इनकी विशेषता हम पढ़ लेते हैं। इसकी विशेषता तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो आग्नेय चट्टानें पाई जाती है, एक तो ये कैसे होती है, ये रवेदार होती है, रवेदार होती है, आग्नेय चट्टान रवेदार होती है। इसके अलावा इसमें, इसमें जीवाश्म, इसमें जीवाश्म, जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, नहीं पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। अच्छा, जीवाश्म क्यों पाए जाएंगे? क्योंकि अभी जस्ट ही इनका निर्माण हुआ है, हैं? तो इसमें जैसे लावा के द्वारा निर्माण हुआ है तो इसमें जीवाश्म कहां से आएंगे? बाद की जो चट्टानें होती हैं, अवसादी चट्टानें, उनमें पाए जाते हैं, इनमें जीवाश्म नहीं पाए जाते, ये रवेदार होती हैं। इसके अलावा मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो चट्टानें होती हैं, ये, ये चट्टानें परतदार, परतदार नहीं होती हैं, इनमें परतें नहीं होती हैं, क्योंकि एक ही बड़ी सारी परत होती है, इसमें क्या है, उनका उद्गार होता रहता है, होता रहता है और उसका लेयर नहीं पाई जाती है। इसके अलावा हमको याद रखना है कि ये जो चट्टानें होती हैं आग्नेय चट्टानें, इनको और किस नाम से जाना जाता है? इनको प्राथमिक चट्टानें कहा जाता है। कौन सी चट्टानें? प्राथमिक चट्टानें कहा जाता है, चट्टानें कहा जाता है, इनको प्राथमिक चट्टानें कहा जाता है। अच्छा, आग्नेय यानी शेष, मैं कहूं कि अवसादी, अवसादी प्लस कायांतरिक, कायांतरिक का निर्माण किससे होता है? तो का निर्माण मेरे प्यारे दोस्तों किससे होता है? इस आग्नेय चट्टान से होता है। किससे होता है? आग्नेय चट्टान से होता है। किन किन का निर्माण? तो यानी अवसादी चट्टानों का निर्माण और कायांतरिक चट्टानों का निर्माण कहाँ किससे होता है? आग्नेय चट्टानों से होता है। यानी इन सबकी जननी मैं कहूँ तो वो यानी प्राथमिक चट्टान कौन सी हो जाती है? आग्नेय चट्टान हो जाती है। मेरे प्यारे दोस्तों, आग्नेय चट्टान का रासायनिक अपरदन या नहीं होता है, इन पे रासायनिक प्रभाव, कौन सा प्रभाव? रासायनिक प्रभाव, रासायनिक प्रभाव नहीं पड़ता है। कैसा पड़ता है? नहीं पड़ता है। लेकिन ये किससे प्रभावित होती है? तो इस पे यहां मैं लिख देता हूं, बाकी को मिटा के बाद में हम पढ़ेंगे। तो पहले आग्नेय चट्टानें पढ़ लेते हैं। अच्छा, इस पे रासायनिक प्रभाव नहीं पड़ता है तो मेरे प्यारे दोस्तों आग्नेय चट्टान पर कौन सा प्रभाव पड़ता है? तो इस पर, इस पर भौतिक, भौतिक व यांत्रिक प्रभाव, यांत्रिक प्रभाव पड़ता है। कौन सा प्रभाव पड़ता है मेरे प्यारे दोस्तों? आग्नेय चट्टानों पर भौतिक प्रभाव और यांत्रिक प्रभाव, इनका इस पे प्रभाव पड़ता है, बाकी रासायनिक प्रभाव इस पर नहीं पड़ता है। तो ये हमको याद रखना था किसके संदर्भ में? आग्नेय चट्टानों के संदर्भ में। और मेरे प्यारे दोस्तों, इनको गहराई के आधार पर, गहराई के आधार पर, के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? तो दो भागों में बांटा गया है। किसको? तो ये बांटा गया है किस चट्टान को मेरे प्यारे दोस्तों? तो आग्नेय चट्टान को कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है। जो पहली जो पाई जाती है इसको अपन बोलते हैं पातालीय चट्टानें। कौन सी? पातालीय चट्टान, पातालीय चट्टान होती है। और दूसरी होती है मेरे प्यारे दोस्तों मध्यवर्ती चट्टान। कौन सी चट्टान? पहले पातालीय चट्टान और दूसरे नंबर पर होती है मध्यवर्ती चट्टान, मध्यवर्ती चट्टान। तो पातालीय चट्टान यानी मेरे प्यारे दोस्तों जब तप्त जो मैग्मा होता है वो मैग्मा यानी धरातल पर मैग्मा जब नीचे से आता है ज्वालामुखी क्रिया के दौरान और धरातल के ऊपर नहीं पहुंच पाता है, उसके अंदर ही गहराई में जम करके ठंडा हो जाता है, चट्टान का रूप धारण कर लेता है, तो उसको अपन बोलते हैं पाताली चट्टान।
और मध्यवर्ती चट्टान, मध्यवर्ती चट्टान यानी सरफेस को, जो सतह होती है धरातलीय सतह को पार नहीं कर पाता और उसके अंतर्गत सिराओं धमनियों में उनमें जाकर के उसका वो जमा हो जाता है, तो उससे क्या है कि ये मध्यवर्ती चट्टान का निर्माण होता है। यानी अधिक गहराई में लावा का जम के ठंडा होने से तो पाताली चट्टान का निर्माण होता है, और सरफेस के नीचे यानी मैं कहूं धरातल के नीचे सिराओं और धमनियों में जम करके, क्योंकि अगर सरफेस धरातल मजबूत है, स्ट्रांग है और उसको भेद नहीं पाता है और कम वेग से अगर लावा ऊपर आता है मैग्मा, तो उससे मध्यवर्ती चट्टानों का निर्माण होता है। और मेरे प्यारे दोस्तों, इन मध्यवर्ती चट्टानों को काफ़ी डिवाइड, इनको भी अलग-अलग पार्टों में डिवाइड किया जाता है, जैसे अलग-अलग प्रकार के इनकी निर्माण के प्रोसेसिंग के आधार पर। एक होती है, जैसे मैं यहाँ पे बना देता हूँ इस प्रकार से, ये पाई जाती है, इनको अपन कई नामों से जाना जाता है। इसके अलावा जैसे इनका निर्माण अलग-अलग रूपों में हो जाता है। जैसे यानी धरातल के अंदर, धरातल के अंदर जब मैग्मा आ-, आता है और मैग्मा सतह पर न आकर के आंतरिक भाग में ही एक बड़े गुम्बद नुमा आकार में अगर जमा हो जाता है तो उसको अपन क्या कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, उसको अपन कहते हैं बैथोलिथ। कौन सी आकृति? बैथोलिथ कहा जाता है। कौन सी आकृति? ये बैथोलिथ आकृति कहा जाता है। जैसे इस प्रकार से ये धरातल के अंदर आंतरिक भाग में, धरातल के आंतरिक भाग में मैग्मा के जमा होकर ठंडे हो जाने को, और अगर वो बड़े गुम्बद नुमा आकार में अगर जमा हो जाता है तो उस आकृति को अपन क्या कहा जाता है? उस आकृति को बैथोलिथ कहा जाता है। अच्छा मित्रों, अगर धरातल के आंतरिक भाग में, धरातल के आंतरिक भाग में और एक लहरनुमा आकृति में, या मैं कहूं अपनति और अभिनति के रूप में अगर लावा का जमा हो जाता है, इस प्रकार से लहरनुमा आकृति में अगर जमा हो जाता है तो उस आकृति को कहा जाता है फैकोलिथ कहा जाता है। कौन सी लिथ मेरे प्यारे दोस्तों? उसको कहा जाता है फैकोलिथ कहा जाता है। यानी धरातल के आंतरिक भाग में, धरातल के आंतरिक भाग में परतदार चट्टानों के बीच में और लावा का लहरनुमा आकृति में जमा हो जाना, यानी मैग्मा का लावा का लहरनुमा आकृति में जमा होकर के ठंडा रूप धारण कर लेना, उस आकृति को अपन क्या कहते हैं? फैकोलिथ कहा जाता है।
मेरे प्यारे दोस्तों, जब यानी पृथ्वी के आंतरिक भाग में एक लंबवत नुमा आकृति में अगर लावा जमा हो जाता है, एक लंबाई में डंडे के समान, तो उसको क्या कहा जाता है? जैसे इस प्रकार से एक डंडे के समान लावा अगर इसके रूप में जमा हो गया है तो इस आकृति को कहा जाता है, इसको डाइक कहा जाता है। क्या? डाइक कहा जाता है। और अगर यानी लावा एक सिल के रूप में, या मैं कहूं एक क्षैतिज रूप में जमा हो जाता है, किसे रूप में? क्षैतिज रूप में एक जमा हो जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्तों? उसको सिल कहा जाता है। पृथ्वी के आंतरिक भाग में लावा अगर क्षैतिज रूप में जमा हो जाए तो उस आकृति को क्या कहा जाता है? सिल कहा जाता है। और सिल का छोटा रूप उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है सीट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सीट कहा जाता है। अब मेरे प्यारे दोस्तों देखिए, अगर ये लावा जो होता है ये उत्तल नुमा आकृति में जमा हो जाए, कौन सी में? उत्तल नुमा, उत्तल नुमा आकृति में जमा हो जाए तो उसको क्या कहते हैं? तो इसको बैथोलिथ बोलते हैं और इसको पैकोलिथ यानी लैकोलिथ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसको लैकोलिथ कहा जाता है, लैकोलिथ, इसको लैकोलिथ। कैसे? अगर वो उत्तल नुमा आकार में, यानी इस पृथ्वी के आंतरिक भाग में, पृथ्वी के आंतरिक भाग में और एक छोटे गुम्बद के आकार में, कौन से आकार में? एक छोटे गुम्बद के आकार में अगर मैग्मा जम कर ठंडा होकर जम जाता है तो उस आकृति को अपन क्या कहते हैं? लेकोलिथ कहा जाता है। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर एक तस्तरी के रूप में अगर जमा हो जाए, किसके रूप में? तस्तरी के रूप में, या मैं कहूं अवतल रूप में, कौन से रूप में? अवतल रूप में अगर जमा हो जाए तो उसको, उसको कहा जाता है लेपोलिथ कहा जाता है, या मैं कहूं लोपोलिथ कहा जाता है, तो उसको लेपोलिथ कहा जाता है। तो ये आपको याद रखना था इससे संबंधित। दोबारा से मैं रिवीजन करवा देता हूं आपको मेरे प्यारे दोस्तों। देखो, चट्टान और चट्टान को उत्पत्ति के आधार पर चट्टान का वर्गीकरण अब आग्नेय चट्टानें, अवसादी चट्टानें और कायांतरिक चट्टानें तीन भागों में किया जाता है। आग्नेय चट्टानें, आग्नेय चट्टानों में मैंने आपको बताया कि इनके जो, इनकी जो आग्नेय शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो लैटिन भाषा के इग्निस शब्द से हुई है। कौन से? लैटिन भाषा के इग्निस शब्द से हुई है। इनकी विशेषता ये रवेदार चट्टान होती है, क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों ये जो आग्नेय चट्टानें होती हैं इनमें इनका जो जमाव होता है लावा का, मैग्मा का जो जमाव होता है, अगर वो धीरे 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 काफी लंबे समय में होता है तो उसकी आकृति एक क्रिस्टल के रूप में परिवर्तित हो जाती है।
तो वहां पे एक बड़े रवों का बड़ो उसका निर्माण होता है, हाँ, रवेदार चट्टान का। और अगर उसका शीघ्र हो जाता है तो वहां पे छोटे छोटे रवेदार चट्टानों का निर्माण होता है। तो ये जो पाताली चट्टानें होती हैं, कौन सी चट्टान है ये जो पाताली चट्टानें होती है, ये क्रिस्टलाकृतिक चट्टानें भी कहलाती है। इनको और किस नाम से जाना जाता है? क्रिस्टलाकृतिक चट्टानें, इनको क्रिस्टलाकृतिक चट्टान कहा जाता है, क्योंकि इनका जो निर्माण होता है वो पृथ्वी के आंतरिक भाग में धीरे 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 होता है, इसका निर्माण होता है। और जो मध्यवर्ती भाग में ये जो चट्टानें होती हैं ये कैसी होती है? ये अक्रिस्टलीकृत होती हैं, अक्रिस्टलीकृत होती हैं, ये अक्रिस्टलीकृत चट्टान कहा जाता है। तो यानी कौन सी चट्टानों को, इनका जो निर्माण होता है, इनका जो फॉर्मेट होता है वो क्रिस्टल के आकार में हो जाने के कारण इनको क्रिस्टलीकृत, इसको पाताली चट्टानों को क्रिस्टलीकृत चट्टानें और मध्यवर्ती चट्टानों को अक्रिस्टलीकृत चट्टानें कहा जाता है। इसके अलावा मैंने बताया कि आग्नेय चट्टानों में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, परतें नहीं पाई जाती हैं, प्राथमिक चट्टान कहा जाता है। अवसादी और कायांतरिक चट्टानों का निर्माण किसकी वजह से होता है? आग्नेय चट्टानों के कारण होता है। इसके अलावा मेरे प्यारे दोस्तों, ये रासायनिक प्रभाव आग्नेय चट्टानों पर नहीं होता। आग्नेय चट्टानों पर यानी उस पर ताप और दबाव के कारण वो आग्नेय से किसमें रूपांतरित हो जाती है? कायांतरिक चट्टानों में हो जाती है। तो इस पे जो प्रभाव पड़ता है वो भौतिक और यांत्रिक प्रभाव पड़ता है, जबकि रासायनिक प्रभाव नहीं पड़ता है। और गहराई के आधार पर इनको दो भागों में बांटा जाता है, पातालीय चट्टानें और मध्यवर्ती चट्टानें। तो पातालीय चट्टानों के बारे में मैंने आपको बताया कि जो ज़्यादा गहराई में लावा जमकर ठंडा हो जाता है तो पातालीय चट्टानों का निर्माण होता है, और यानी सतह के पास आ जाता है, सतह को जब वो क्रॉस नहीं कर पाता है, सतह को चीड़ करके ऊपर नहीं आ पाता है और उसके नीचे अगर जमकर लावा ठंडा हो जाता है कम गहराई में, तो उसको मध्यवर्ती चट्टान। और ये सभी मध्यवर्ती चट्टान का उदाहरण है जो बैथोलिथ मैंने आपको बताया, ये आकृति बनती है, ये पृथ्वी का आंतरिक भाग में और एक बड़े गुम्बद के समान एक आकृति बनती है। इसका जो दोनों साइड का जो पार्ट होता है वो एकदम ढालू होता है। और मेरे प्यारे दोस्तों, जो उत्तल आकृति में जो आकृति बनती है उसको लेकोलिथ कहा जाता है, अवतल आकृति में बनती है उसको लेपोलिथ कहा जाता है। और एक डंडे के समान यानी लंबवत रूप में अगर एक आकृति बन जाती है, लावा जमा हो जाता है तो उसको कहते हैं डाइक कहते हैं। अगर वो एक क्षैतिज रूप में जमा हो जाता है तो उसको सिल कहते हैं, और उस सिल का छोटा रूप सीट कहलाता है। इसके अलावा मेरे प्यारे दोस्तों, ये इस बैथोलिथ का ही छोटा रूप, उसको अपन बॉश कहते हैं। क्या कहते हैं? बॉश के नाम से भी जाना जाता है। इसका छोटा रूप, यानी अगर पृथ्वी का आंतरिक भाग में एक छोटा गुम्बद बनकर के तैयार हो जाता है तो वो बॉश कहलाता है, या उसको स्टॉक कहते हैं, स्टॉक के नाम से जाना जाता है। तो ये थी इससे संबंधित जानकारी। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, ये टॉपिक आपकी समझ में आया होगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी School Lecturer Geography से देने वाले हैं तो एक बार ये वीडियो आप उन सबको शेयर कर दीजिए, क्योंकि कंटिन्यू क्लास एक वीडियो आपको रोजाना अपलोड की जाएगी, एक टॉपिक वाइज आपको सिस्टम से जो भी टॉपिक आपका नंबर वाइज आएगा उसको यहाँ पे अपलोड की जाएगी। तो इससे आपको सभी को फ्री ऑफ कॉस्ट लाभ मिल रहा है। और फ्री में तो कुछ भी मिले बस, तो फ्री का चंदन घी।